क्यों? आज यहां के राजा को दारा के दर पर आना पड़ा? दारा, मेरी और तुभारी कोई दुश्मनी नहीं है हो भी नहीं सकती, क्योंके हम एक ही ठेली के चट्टे वट्टे है हम बुरे बन कर आतंग पहलाते हैं और तुम लोग सफेद कपड़े पहलाते हो भोले भाले लड़कों को आतंगवादी बनाते हो मुझे शाका का सर चाहिए दारा वरना वो तुम्हें मार देगा मिल जाएगा, मिल जाएगा शाका की तलाश जारी है और दूसरा मुझे मेरी बेटी वापिस आई है वो भी मिल जाएगी लेकिन राजा साहब हर चीज की एक कीमत होती है कीमत बोलो बड़ी धाक है आपकी इस इस इलाके में आप यहां के राजा जो ठहरे और फिर उपर से मने काम की बात करो, काम की बात हमारे चार आदमी आपकी मिलिटरी ने पकड़ रखे हैं थोड़ा वक्त दो उनको भी छुड़वा देंगे और फिर हमें बॉर्डर पार भी करवाना होगा अकेले तो मैं बहुत आसानी से पार कर सकता हूँ लेकिन मेरे साथ मेरी पूरी पल्टन होगी और मैं नहीं चाहता कि तुम्हारे मिलिटरी वाले उनकी लाशे बिछा दें और मैं अकेला उस पार पहुंचूं ठीक है तुम्हारा ये काम भी मैं करवा दूँगा बहुत खुम शाका का सर तो तुम्हें यहीं पेश कर दिया जाएगा लेकिन तुम्हारी बेटी वो हमें बॉर्डर पार करवाने के बाद ही तुम्हें मिलेगी ठीक है देखो गुल देखो नेतर आतंकवादी हाथ मिला रहे हैं इस देश में सब मिले हुए है इसलिए ना तो कभी यहां आतंकवाद खतम हो सकता है और नहीं कभी इस देश का भना हो सकता है शाका के मिलते ही इतला कर दे